नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। त्रिपुरा उपचुनाव से जुड़ी बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां विपक्षी दलों का गठबंधन INDIA को बड़ा झटका लगा है। चूंकि त्रिपुरा उपचुनाव में BJP की जीत हुई है, BJP ने INDIA गठबंधन को मात दे दी है। आपको ये बता दें कि ये विपक्षी दलों के गठबंधन की पहली चुनावी परीक्षा थी और इस परीक्षा में ये विपक्षी गठबंधन पूरी तरीके से फेल हो चुका है। चूंकि त्रिपुरा उपचुनाव दो सीटें जो कि विधानसभा उपचुनाव जिन सीटों पर हुए हैं वो दोनों ही सीटें BJP के खाते में गई है। और बड़ी बात यह है कि दरअसल जो वामपंथियों का गढ़ है उस गढ़ में BJP ने सेंध लगाई है। ये सीटें अब BJP ने अपने खाते में कर ली है। तो त्रिपुरा उपचुनाव जहां पर Boxanagar और साथ ही Dhanpur विधानसभा सीट पर उपचुनाव हुए थे, ये दोनों सीटें BJP ने जीत ली हैं। ये दोनों सीटें BJP के खाते में गई हैं। और साथ ही आपको ये भी बता दें कि करीब करीब सात महीने पहले ही त्रिपुरा में विधानसभा चुनाव हुए हैं और इन सब के बीच ये जो दो सीटें हैं ये मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी की सीटें थीं, लेकिन अब जब चुनाव हुए और नतीजे सामने आए हैं तो ये सीटें BJP के खाते में गई है। और उससे भी ज्यादा अहम बात यह है कि जो त्रिपुरा के Boxanagar में उपचुनाव हुआ है, Boxanagar सीट पर वहां पर BJP के उम्मीदवार तफज्जल हुसैन ने जीत हासिल की है और वो भी उनतीस हजार नौ सौ पैंसठ वोटों से उन्होंने जीत हासिल की है। तो काफी ज्यादा अंतर जो है वो वोटों का रहा है और एक मुस्लिम कैंडिडेट हैं जिन्होंने जीत हासिल की है जो कि BJP के उम्मीदवार थे। तो ये अपने आप में जो BJP की जीत है ये काफी ज्यादा अहम है। इसके अलावा बात अगर Dhanpur सीट की की जाए तो Dhanpur सीट पर भी चुनावी मुकाबला कड़ा माना जा रहा था, क्योंकि वहां पर BJP के बिंदु देवनाथ और साथ ही सीपीआईएम के कौशिक चंदा जो थे वो चुनावी मैदान में थे, लेकिन बाजी जो है वो बिंदु देवनाथ यानी BJP के उम्मीदवार ने मारी है, उन्होंने जीत हासिल की है। और Dhanpur की ये सीट जो कि सीपीआईएम के खाते में थी, लेकिन अब ये सीट BJP के खाते में चली गई है। तो साठ विधानसभा सीटें कुल त्रिपुरा में हैं। मौजूदा वक्त में वहां पर BJP की सरकार है, लेकिन अब ये जो विधानसभा सीटों का आंकड़ा है ये कहीं ना कहीं BJP के खाते में बढ़ रहा है, जिस तरीके से ये दो और त्रिपुरा की सीटें BJP के खाते में गई है और जाहिर तौर पर INDIA गठबंधन को बड़ा झटका दिया है। तो आपको ये बता दें कि BJP की इस ऐतिहासिक जीत पर त्रिपुरा के मुख्यमंत्री manik saha की ओर से भी पोस्ट किया गया है और उन्होंने इस जीत पर खुशी जाहिर की है और ये पोस्ट में लिखा है कि मैं उपचुनावों में भारतीय जनता पार्टी की इस शानदार जीत के लिए Boxanagar और Dhanpur विधानसभा क्षेत्र के लोगों को धन्यवाद देता हूं। ये जीत जो है प्रधानमंत्री Narendra Modi में लोगों के निरंतर विश्वास का प्रतीक है, उसका प्रतिनिधित्व ये जीत करती है। जाहिर तौर पर उन्होंने प्रधानमंत्री Narendra Modi, BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा को इस जीत के लिए धन्यवाद दिया है और ये कहा है कि हम लोगों की आकांक्षाओं को पूरा करने का काम करते रहेंगे। ये भरोसा त्रिपुरा की जनता को वहां के मुख्यमंत्री manik saha की ओर से दिलाया गया है। तो आपको ये बता दें कि त्रिपुरा उपचुनाव जो है वो 5 सितंबर को वोटिंग हुई थी और बम्पर वोटिंग जो है इस उपचुनाव में वहां पर हुई थी, लेकिन जिस तरीके से माहौल BJP के पक्ष में था, जाहिर तौर पर यही वजह रही कि सीपीआईएम ने चुनाव में धांधली करने तक का आरोप जो है वो लगाया। चुनाव आयोग पर भी सवाल उठाए कि चुनाव आयोग कोई एक्शन नहीं ले रहा है। इतना ही नहीं, जब मतगणना हो रही थी तो उसका बहिष्कार करने का फैसला भी सीपीआईएम के जरिए लिया गया, क्योंकि कहीं ना कहीं चुनावी नतीजा उन्हें भी पता था कि आखिर चुनाव का नतीजा क्या होगा और शायद यही वजह रही कि उन्होंने मतगणना का बहिष्कार किया। लेकिन ये दो बेहद महत्वपूर्ण सीटें जहां पर BJP ने ये उपचुनाव जीत लिया है, जिसमें एक सीट जो है वो Boxanagar उपचुनाव जो है BJP ने जीता है, जहां पर BJP के जो मुस्लिम कैंडिडेट हैं तफज्जल हुसैन, उन्होंने जीत हासिल की है। और बड़ी बात यह है कि करीब सात साल के बाद BJP को कोई मुस्लिम विधायक जो है वो त्रिपुरा में मिला है। यह अपने आप में एक बड़ी बात है, क्योंकि त्रिपुरा एक ऐसा राज्य है जहां पर वामपंथियों का गढ़ माना जाता है। कई सीटें ऐसी हैं जहां पर सीधे-सीधे वामपंथियों का कब्जा है और बीते कई सालों से वो सीटें उनके ही खाते में गई हैं। लेकिन अब कहीं ना कहीं तस्वीर बदल रही है, फिर चाहे वो Boxanagar उपचुनाव में BJP की जीत के साथ वहां पर जो जीत का डंका BJP ने बजाया है। इसके अलावा Dhanpur की सीट का जब हम जिक्र कर रहे हैं तो ये काफी महत्वपूर्ण सीट है जहां पर BJP ने जीत हासिल की है, क्योंकि वो सीट अब तक सीपीआईएम के ही खाते में थी और वहां पर विधानसभा चुनाव में भी BJP जो है जीत नहीं पाई थी, लेकिन अब वहां पर BJP जीती है। लेकिन उससे भी ज्यादा अहम बात यह है कि INDIA गठबंधन जो कि प्रधानमंत्री Narendra Modi को हराने का सपना 2024 में देख रहा है, जिसके लिए ये पहली चुनावी परीक्षा थी, लेकिन वो अपनी पहली चुनावी परीक्षा में ही पूरी तरीके से फेल हो चुका है, जिसका हिस्सा जो है वो दरअसल वामपंथी दल भी हैं इस गठबंधन का हिस्सा। तो जाहिर तौर पर कहीं ना कहीं उनके लिए ये उपचुनाव का जो नतीजा है ये बहुत बड़ा झटका माना जा रहा है। और सीधे-सीधे जिन छह राज्यों की सात विधानसभा सीटों पर उपचुनाव हुआ है उनके जो भी नतीजे सामने आएंगे वो 2024 लोकसभा चुनाव पर सीधा-सीधा असर डालेंगे। और यही वजह है कि हर एक राज्य का, हर एक राज्य की एक सीट का जो चुनावी नतीजा है वो इस वक्त बेहद अहम माना जा रहा है। और यही वजह है कि हम बात त्रिपुरा की कर रहे हैं, क्योंकि त्रिपुरा जहां पर mamata banerjee ने भी खूब कोशिश की कि किसी तरीके से BJP के गढ़ में सेंध लगाई जाए, चाहे फिर वो वामपंथी दल हो, उनकी तरफ से भी लगातार जोर आजमाइश की गई कि किस तरीके से BJP को वहां पर मात दी जाए। लेकिन जो चुनावी नतीजा सामने आया है वो जाहिर तौर पर कहीं ना कहीं विपक्ष के लिए एक बहुत बड़ा झटका माना जा रहा है। तो जिस तरीके से त्रिपुरा में BJP ने ये ऐतिहासिक जीत हासिल की है, जाहिर तौर पर BJP की खुशी का ठिकाना नहीं है। क्योंकि नॉर्थ ईस्ट की अगर बात की जाए तो जाहिर तौर पर हाल ही में वहां पर विधानसभा चुनाव हुए थे जिसमें BJP ने काफी बेहतर प्रदर्शन किया था, कई राज्यों में उन्होंने सरकार बनाई थी। लेकिन अब जो जीत त्रिपुरा की इन दो सीटों पर BJP ने हासिल की है, ये सीट अपने आप में खास है, ये जीत अपने आप में खास है। और यही वजह है कि BJP के नेता कपिल मिश्रा की ओर से इन उपचुनाव में जो जीत BJP की हुई है उस पर खुशी जाहिर करते हुए ये जानकारी दी गई है कि दरअसल BJP ने त्रिपुरा की दोनों सीटें जीत ली हैं और त्रिपुरा के दोनों उपचुनाव में BJP की शानदार जीत के लिए उन्होंने प्रधानमंत्री Narendra Modi को भी बधाई दी है और ये कहा है कि दरअसल जो नतीजा है वो दिखाता है कि नॉर्थ ईस्ट के जो लोग हैं उनका भरोसा जो है वो प्रधानमंत्री Narendra Modi में कायम है। इतना ही नहीं, जो त्रिपुरा के मुख्यमंत्री हैं manik saha, उन्हें भी अपने उसमें पोस्ट में उन्होंने टैग किया है। तो कहीं ना कहीं ये जीत जो कि अपने आप में ऐतिहासिक है, ये जीत अपने आप में खास है, क्योंकि सीपीआईएम का जो गढ़ था उसमें BJP ने सेंध लगाकर कहीं ना कहीं इस विपक्षी गठबंधन को आईना दिखाने का काम किया है, जो हर रोज BJP पर, प्रधानमंत्री Narendra Modi पर, उनकी सरकार पर आरोप मढ़ता है कि दरअसल प्रधानमंत्री कुर्सी छोड़ दें, हम सत्ता संभालेंगे। आरोप यहां तक लगाए जाते हैं कि दरअसल अरुणाचल प्रदेश में आज चीन जो है लगातार घुसपैठ कर रहा है, नॉर्थ ईस्ट के लोगों को बरगलाने का काम जो है वो विपक्षी दलों की ओर से बार-बार किया जाता है। लेकिन अब ये चुनावी नतीजा बताने के लिए काफी है कि दो ऐसी सीटें जहां पर वामपंथियों का गढ़ था, लेकिन BJP ने अब वो सीटें अपने कब्जे में कर ली है और ये ऐतिहासिक जीत BJP की त्रिपुरा में हुई है। वहीं चुनावी इस मुकाबले की बात की जाए तो कुल 60 विधानसभा सीटें त्रिपुरा में हैं और 60 में से अभी फिलहाल मौजूदा वक्त में 31 विधायक जो हैं वो BJP के खाते में हैं, लेकिन अब वो संख्या जाहिर तौर पर बढ़ चुकी है। इसके अलावा कहीं ना कहीं Congress पार्टी और सीपीआईएम को बड़ा झटका लगा है जिस तरीके से ये चुनावी मुकाबला त्रिपुरा का BJP ने जीत लिया है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।